नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हिंदी का पाठ सात, जिसका नाम क्या है बच्चों? कुछ पाकर देख। ओके, यहाँ पर एक बड़ी ही प्यारी सी कविता दी गई है जिसको हम लोग पढ़ने वाले हैं। हर एक लाइन, इस कविता की हर एक लाइन आपको कुछ न कुछ संदेश दे रही है, ठीक है। तो इस कविता के रचनाकार कौन है, यानी इसको लिखा किसने है, तो बुद्धिनाथ मिश्र जी ने लिखा है। इनका परिचय देख लेते हैं। तो इनका जन्म हुआ था एक मई उन्नीस सौ उनचास, यानी कि 1949 में, ठीक है, देवघाट समस्तीपुर बिहार में। इनकी रचनाएं देख लीजिए तो जाल फेंक रे मछेरे, सिखरीनी, फिर जाने में पहाड़, नवगीत दशक, ये सभी इनकी रचनाएं हैं। और बुद्धिनाथ मिश्र जी को अनेक सम्मान पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। वे गीतकार, यानी इनको बहुत सारे सम्मान और पुरस्कार दिए गए हैं, ठीक है। वे गीतकार, लेखक तथा काव्य के प्रमुख हस्ताक्षर हैं, ठीक है। प्रस्तुत कविता में कवि ने कुछ खाने, कुछ खोने और पाने, सपनों को सुलटाने, मन के दिए जलाकर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया है। तो चलो बच्चों, बिना कुछ देरी किए इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। स्टार्ट करें, सब लोग तैयार हो गए? चलो सबसे पहले हम एक काम करते हैं ना, इसको गाते हैं। गाएंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा। गाएंगे सब लोग, चलो गाते हैं। आप लोग गाएंगे बहुत अच्छा लगेगा। मैं तो गाऊंगी तो मेरा गला तो उतना अच्छा नहीं है, बट फिर भी मैं ट्राई करती हूँ, लेकिन अगर आप लोग गाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा। चलो गाते हैं। कुछ खो कर कुछ पा कर देख, दुनिया नई बसा कर देख, मौसम कदमों पर होगा, गैरों को अपना कर देख। कुछ खो कर कुछ पा कर देख, दुनिया नई बसा कर देख, कांटे खुल कर हंस देंगे, बहला कर सहला कर देख। मैं भी कितना हूँ तन्हा, यह तू मुझ में आकर देख, कुछ खो कर कुछ पा कर देख, दुनिया नई बसा कर देख। तो बस मैं इतना ही गाती हूँ, अभी आप लोग पूरा गाना, ठीक है। तो चलो देखते हैं यहाँ पे कवि जी क्या कहते हैं, कुछ खोकर कुछ पाकर देख, दुनिया नई बसा कर देख। देखो बच्चों, ये जो कवि हैं इस कविता के माध्यम से हमको एक संदेश देना चाहते हैं, हमसे कुछ कहना चाहते हैं। क्या कह रही है? कुछ खोकर कुछ पाकर देख, यानी आपको क्या करना है, जैसे जीवन जो हमारा होता है इसमें हम कुछ ना कुछ खोते ही रहते हैं, है ना, कुछ खोते हैं। जैसे समझिए, हम अपने भी ये अनुभव किया होगा, अगर हमारी कोई चीज़ खोती है तो हमको उसके बदले में उससे भी अच्छी चीज़ मिल जाती है, है ना। तो यहाँ पे कवि जी क्या कह रहे हैं कि कुछ खोकर कुछ पाकर देख, यानी देखो अगर आपको कुछ पाना है, आपने सुना होगा कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, है ना।
जैसे अगर आपको एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं, अगर आपको परीक्षा में अच्छे नंबर लाने हैं तो क्या करना पड़ेगा? आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, बराबर? तो आपको क्या करना पड़ेगा? आलस्य को त्यागना पड़ेगा, यानी आलस्य जो है, आपकी जो नींद है उसको खोना पड़ेगा, है ना? ये सारी चीज़ें जब खोगे तभी तो आपको अच्छे मार्क्स मिल पाएंगे, अच्छे मार्क्स आप पा पाओगे, समझ में आए? तो एक चीज़ खोया तो एक चीज़ मिली, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या कहते हैं, कुछ खोकर कुछ पाकर देख, कुछ खो, ठीक है, कुछ खो और तुम कुछ पा करके देखो, दुनिया नहीं बसा कर देख और दुनिया नहीं बसा करके आप देखो। जैसे हमारे जो संगी साथी होते हैं, समझिए कोई छूट जाते हैं तो उनको हमने खो दिया, तो अभी जो आगे आने वाला टाइम है, अभी ऐसा नहीं कि हम उनके ही वियोग वियोग में बैठे रहे, उनको याद करते रहे, अरे वो चले गए, वो चले गए, चले गए, ठीक है, चले गए तो जाने दीजिए, अभी जो आपके सामने है उसको देखिए ना, उनके साथ अपनी नई दुनिया बसाई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहते हैं, कुछ खोकर, कुछ खोकर कुछ पाकर देख और दुनिया नई बसा कर देख, ठीक है। आगे कहते हैं मौसम कदमों पर होगा गैरों को अपना कर देख, यानी कि मौसम मतलब ये जो पूरी दुनिया है, जो आपका लक्ष्य है, ठीक है, वो आपके कदमों पर होगा। अभी कदमों पे होगा इसका मतलब क्या, आप अपने लक्ष्य को पा पाओगे, ठीक है। गैरों को अपना कर देख, यानी जो गैर है, जैसे हम सोचते हैं ना, अरे वो हमारे घर का नहीं है तो हम उसको ऐसा क्यों करें, तो ऐसी बात नहीं है। अगर जो जो गैर है आप उसको पहले अपनाओ तो सही। आपने पहले ही सोच लिया कि वो दूसरे के घर का है, वो दूसरा कोई है, हमारे घर का तो है नहीं, वो बुरा ही इंसान होगा। लेकिन क्या आपने उसको जानने की कोशिश की? पहले आप उसको जानने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो कि आप उसके बारे में जो जो सोच रहे हो क्या वो सचमुच में ऐसा है, ठीक है। तो आपको क्या करना चाहिए, किसी को भी ऐसे जज नहीं करना चाहिए कि वो वैसा है वो वैसा है, ठीक है। सबसे पहले उसको अपनाइए, उसको समझिए, ठीक है। और जब आप उसको प्रेम से बिठाएंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे, तो फिर तो वो वो आपका अपने आप ही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लेखक जी के कहने का मतलब यही है कि मौसम कदमों पर होगा, यानी सब लोग आपसे प्रेम करेंगे, सब लोग आपको मानेंगे। आप पहले गैरों को अपना कर तो देखिए, जो गैर है उनकी मदद करके तो देखिए, उनकी हेल्प तो करो, तब तो तुमको पता चले ना कि सब लोग तुमको कितना चाहेंगे। तुमने अकेले में ही समझ लिया हम उसकी हेल्प नहीं करेंगे, वो बुरा इंसान है, तब तो ये गलत बात है, है ना। तो आपको क्या करना है, गैरों को भी अपनाना है, उनको अपनाइए, फिर देखिए मौसम आपके कदमों में होगा। चलो अभी आगे देखते हैं। कांटे खुलकर हंस देंगे, बहला कर सहला कर देंगे। अभी कांटे खुलकर हंस देंगे, कांटे मतलब क्या, जैसे जो बुरे लोग हैं, ठीक है। अभी अभी मैं बोल रही थी कि आप उनको पहले अपनाओ, ठीक है। तो आप तो सोचते होंगे वो बुरा इंसान है, वो बुरा है, वो हमेशा बुरा ही रहेगा, ठीक है।
आप अगर ऐसा सोच करके बैठ गए तब तो वो कभी आपके लिए अच्छा बन ही नहीं सकता, ठीक है। तो यहाँ पे लेखक जी क्या कहते हैं कि कांटे भी हंस देंगे, कांटे भी खुल करके हंस देंगे, यानी जो इंसान बुरा है, जो कड़क स्वभाव का है, वो भी हंस देगा। पहले आप उनको बहलाओ और सहलाओ, यानी उनको पहले प्रेम से आप अपने पास बुलाओ तो सही, उनको प्रेम दो, प्रेम लो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला इन्होंने कि कांटे भी खुलकर हंस देंगे, यानी जो लोग बुरे हैं वो भी आपके साथ अच्छे हो जाएंगे। आप पहले उनके साथ अच्छे तो बनिए, जब आप उनके साथ अच्छे बनेंगे तो वो आपके साथ भी क्या हो जाएंगे, अच्छे ही हो जाएंगे, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। मैं भी कितना हूँ तन्हा, यह तू मुझ में आकर देख। अभी देखो बच्चों, यहाँ पे कवि जी क्या कहते हैं कि मैं भी कितना हूँ तन्हा, यानी मैं कितना अकेला हूँ ये तो मुझ में आकर के देख। यानी कोई इंसान है वो चुप चुप सा गुमसुम सा बैठा रहता है, तो वो क्यों तन्हा है, क्यों अकेला है? पहले जब हम उससे बात करेंगे तब तो हमको पता चलेगा ना, अगर हमने उससे कुछ पूछा ही नहीं तो हमको कैसे कुछ पता चलेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे लेखक जी कहते हैं कि मैं, यानी कि लेखक जी, कवि जी, मैं भी कितना हूँ अके, अकेला, यानी मैं कितना तन्हा हूँ। तन्हा मतलब क्या होता है, अकेला, ठीक है। तो मैं कितना अकेला हूँ, पहले तुम मुझसे बात करो, मुझ में आओ, तब तो तुमको पता चले कि मैं कितना अकेला हूँ, ठीक है। फिर आप कहते हैं लड़की लाडली लड़की है, चांद सितारे ला कर देगी, यानी जो लड़की है, लड़की मतलब बेटी, ठीक है, वो क्या है, वो तो लाडली बेटी ही है। अगर वो आपसे चांद सितारे भी मांगती है तो उसको ला करके तो दीजिए, तब वो आपकी लाडली ही बनी रहेगी। अभी चांद सितारे लाने का मतलब क्या, सचमुच का चांद सितारे लाना नहीं है, तो इम्पॉसिबल सी चीज़ है, कोई भी नहीं, नहीं ला सकता। वैसे तो बोल सकते हैं कि आप बोलो तो चांद सितारे तोड़ लाएंगे, पर उड़ने वाले आप उड़ सकते हो क्या, परी हो क्या जो उड़ करके जाओगे, चांद सितारे तोड़ करके लेकर के आ जाओगे? कभी नहीं। ये तो इम्पॉसिबल सी चीज़ है। तो चांद सितारों से मतलब क्या, जो भी इनकी इच्छाएं रहेंगी, जो भी इनकी ज़रूरतें रहेंगी, ठीक है, तो आप पहले उनको पूरा तो करके देखिए। तो लड़की लाडली क्या है, लड़की ही है, यानी लड़की सबसे प्यारी है। पहले आप उसकी ज़रूरतें, वो जो चाहती है वो करो तो सही, ठीक है। आगे देखो, सपने ही तो साथी हैं, सपनों को सुलटा कर देख। अभी सपने ही तो साथी हैं, सपनों को सुलटा कर देख, इसका मतलब क्या, जैसे हम लोग सपने देख रहे हैं ना, आज तो हम, आज हमने सपना देख लिया, हमको वो बनना है, कि कोई सोचता है हमको डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, है ना, ये सारी चीज़ें आप लोग सोचते हो। तो इसके लिए आप लोगों को करना क्या पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, है ना, उसका सॉल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। सुलटा कर, सुलटा कर मतलब क्या होता है, समाधान, कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन ढूंढना, ठीक है, तो वो होता है सुलटा कर। तो यहाँ पे कवि जी क्या कहते हैं कि जो आपके सपने हैं ना, वही आपके साथी हैं। आप क्या करो, पहले सपनों को सुलटा कर देखो, यानी सपनों, सपनों के लिए आप पहले मेहनत तो करो। समझिए आपको बनना है डॉक्टर, ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जी जान से पढ़ाई करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करना पड़ेगा।
तो पहले आप मेहनत करो तभी तो आपको पत, देखो जब जब आप बहुत ज़्यादा मेहनत करोगे, एकदम मन लगा करके पढ़ाई करोगे तो अंत में आप एक डॉक्टर बन जाओगे, है ना, बनोगे ना। यानी सपने ही आपके क्या है, साथी हैं, ठीक है। पहले उनको सुलटाइए तो सही, यानी उनको पाने के लिए मेहनत तो करिए, वो आपके साथी ही हैं, अंत में आपको वो अवश्य ही मिलेंगे, समझे। आगे देखते हैं, हाँ आगे देखो, सारा जंगल जिंदा है तू बादल बरसा कर देख, लौट के बिछड़े आएंगे घर की राह सजा कर देख, नाथ अंधेरे को मत कोस मन का दिया जला कर देख। चलो बताती हूँ क्या बोला इन्होंने, सारा जंगल जिंदा है तू बादल बरसा कर देख। यानी ये जो सारा जंगल है, ये जो पूरा वन उपवन है, ये जो पेड़ पौधे, ये सभी क्या है, जिंदा है। पहले बादल तो बरसाओ, ठीक है, पहले पानी तो बरसाओ, तब ये खिल उठेंगे। अभी इससे तात्पर्य क्या है कि जो जंगल है ना वो मरा हुआ नहीं है। जैसे हम किसी इंसान को समझ लेते हैं कि उसके अंदर तो कुछ है ही नहीं, वो किसी काम का नहीं है, ठीक है, हमने ये पहले ही उसको सोच लिया ये तो कुछ नहीं कर सकता, एकदम बेकार सा है। अरे आप ये पहले जज नहीं कर सकते, पहले नहीं बता सकते वो किसी काम का नहीं है। पहले आप उसके ऊपर बादल तो बरसाइए, उसको पहले प्रोत्साहन तो दीजिए, उसको उतनी सुविधाएं तो दीजिए, तभी तो वो आगे बढ़ पाएगा ना। तो बस कवि जी के कहने का यही मतलब है कि सारा जंगल जिंदा, यानी उसके अंदर सब काबिलियत है, लेकिन पहले आप थोड़ा सा पानी तो बरसाओ, ठीक है, थोड़ा बादल बरसाओ, तब तो जाके वो कुछ कर पाए। ओके, तो सारा जंगल जिंदा है तू बादल बरसा कर देख, लौट के बिछड़े आएंगे घर की राह सजा कर देख। जैसे देखिए आपसे कोई रूठ करके चला गया, ठीक है, तो अभी वो कब आएंगे, पहले आप घर की राह सजाओ, यानी आपसे कोई रूठ करके चला गया, आपसे अभी वो कह दिया कह दिया कि हम आपसे बात नहीं करेंगे, हम जा रहे हैं, तो वो भी वापस आएंगे। पहले आप घर की राह सजा कर तो देखो, यानी आप उनको बुलाओ तो सही। जैसे आज हमारे और आपके बीच में झगड़ा हो गया तो हम क्या करते हैं, हम अभी उन्होंने पहले हमारे साथ इतने अच्छे अच्छे व्यवहार किए, हमारे साथ बहुत प्रेम से रहे, तो हम उन सारी बातों को भूल जाते हो, और लास्ट में उन्होंने जो लड़ाई की, जो झगड़ा किया, वो हमको याद रहता है, एकदम हमारे दिमाग में बैठ जाता है कि हम तो उसको ना बुलाएंगे ना उसके घर जाएंगे, ठीक है, यही लेकर के बैठ जाते हैं। हम उसको ऐसे करके दस साल बीत जाते हैं, पाँच साल बीत जाते हैं, हम उसको बुलाते ही नहीं है। तो जब आप उसको बुलाएंगे नहीं तो वो बेचारा आएगा कहाँ से? पहले आप उसको थोड़ा बुलाइए तो सही, क्योंकि पाँच साल बीत गए, अब तो भूल जाओ पुरानी बातों को, है ना। तो लौट के बिछड़े आएंगे, यानी जो आपसे बिछड़े हुए हैं वो वापस जरूर आएंगे। पहले आप घर की राह तो सजाइए, यानी उनको बुलाइए तो सही, पहले आप बुलाइए तब वो जरूर आएंगे, भागे भागे आएंगे, है ना। फिर नाथ अंधेरों को मत कोस, मन का दिया जला कर देख। अभी नाथ मतलब कौन? यहाँ पे कवि जी कहते हैं कि नाथ, क्योंकि इनका नाम क्या है, बुद्धिनाथ मिश्र। ओके, तो बुद्धिनाथ जी कहते हैं कि नाथ अंधेरों को मत कोस, यानी कि जो अंधेरा है उसको मत कोसो, उसको भला बुरा मत कहो, आप अपने मन का दिया जलाओ तो सही, पहले दिया जलाओ, ठीक है। और फिर देखो अंधेरे को कोसने से क्या फायदा है। अभी इससे तात्पर्य क्या है, जैसे आपके सामने पूरा अंधेरा अंधेरा, जैसे नाकामयाबी है, यानी कि आप सफल ही नहीं हो रहे, आपको बार बार असफलता मिल रही है, असफलता मिल रही है, तो असफलता को कोसने से कुछ फायदा नहीं है। आप सफलता की तरफ अपने कदम बढ़ाओ और एक समय अवश्य आएगा जब आपको सफलता मिल जाएगी। समझ में आया? नहीं तो आप बस यही सोच करके बैठे हम तो ये करेंगे ही नहीं क्योंकि हम हर बार फेल होते हैं। बार बार कोई भी आपसे बोले चलो चलो ये काम करने, नहीं नहीं हम तो हर बार फेल होते हैं, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे। अरे भाई उसको कोसने कोसने से अच्छा है कि आप फिर से प्रयास करो, हो सकता है आप इस बार सफल हो जाओ, है ना। तो बस यहाँ पे कवि जी के कहने का मतलब यही है कि नाथ अंधेरे को मत कोस, दिल का दिया जला कर देखिए। देखिए दिल में दिया जल रहा है, देख रहे हो ना, हार्ट के शेप का है, देखो, समझे बच्चों। तो यहाँ पर ये जो आपका पाठ है ये कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कविता बड़ी ही अच्छी लगी होगी, ठीक है। गैर मतलब पराये होता है, तन्हा मतलब अकेला और कोसना मतलब भला बुरा कहना, ठीक है बच्चों। तो इस कविता को पढ़िए, गाइए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। अपने टीचर को भी सुनाइए, अपने मम्मी पापा को सुनाइए, अपने भैया दीदी को सुनाइए, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ गाइए। ओके, चलो अभी हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।